नमस्कार विद्धार्ते मित्राणो नुप्तेच नीट अंडर्ग्राजुट एग्जामिनेशन संपलेले आहे आणे विद्धार्ते नाता उस्वुक्ता लागलेले आहे रिजल्ट छी तत पुर्वी उन्चा स्कोर काई आसू शकेल याचीच आचे अपनी विद्धार्तें चकुलून हो तस्नर्या है त्या मुल या वीडियो मदे अपन और्ग्यानिक केमेस्ट्री चानुशंगण जे काई प्रश्ण विचारलेले होते त्या चा उत्तर भात्यू है अद् opposed या प्रश्ण पा इततनी विचारलेले आ है का मटले पा धा स्टेबल कार्बो काताएल प्रश्ण जे स्टेबलिटी अपने जर या मदे hyperconjugation चा विचार जर केला तर हा positive charge carbon atom असनर है इत दोन hydrogen अस्तिल आणि इत एक एक उन्ट तीन alpha hydrogen असनर है या मदे इत ये तीन असनर है तानि हे दोन पाच या मदे इत एकच असनर है या ठीक आणि आणि इत जर पाहिला तर हे तीन इत दोन अणि इत दोन alpha hydrogen असनर है त्या मूल इत एक उन्ट किती alpha hydrogen जले 7 जो इस structure इस दोन इस दोन स्टेबल कार्बो कटायन बरो रहे मंजे फोर्त इस दोन पाहिला अंसर पुरुच्चा प्रश्न पाहत या दिले identify the correct reagents that would bring about the following transformation reaction दिले ले आणि या मुदे product तयार जला है तो aldeide आहे मजे अलकीन आहे अलकीन पसुन aldeide तयार जला है एक लक्षट आहे चा if the final product is aldeide तर त्यावड इस PCC आहे काई शोद्नगर जेचा है गिद दिले ले options मदे आपन पाहिला आतर इस PCC दिस्तो है आणि इस आहे बरोब रहे मजे option 2 आणि 4 पे कि तुम्हाला निवड़ा लागे पणि इत स्टार्टिंग कंपोंड मदे carbon carbon double bond असले आमूल इत हाइडरो बोरेशन चीरिया रेक्षन मजे अडिशन आप बोरेन और डाइबोरेन और ओक्सिडेशन मजे हाइडरो बोरेशन ओक्सिडेशन में इताड़ इताब आपर लेजाईड तो हमूल या मदे काय तैयार विल इताइल CH2 इताइल CH2 आणि वैचिल मजे प्राइमरी अलकोल तैयार विल आणि त्यावर PCC ची रियक्शन जरके लिए तो महला अलडाइड मिले मजे करेक्ट आंसर ओप्शन कुछला सनरा है सेकंड पुर्चापा वेच वन आप दा फॉलोविंग अलकोल्स रियक्स इंस्तांटेनेसली वेट लुकास रियाजन एज़ी वेच्ट रियक्ट ओतो होता तरशरी अलकोल्स मजे आज़ा सनरा है तो 1st डिघ्री आसेल आज़ा सनरा है तो 2nd डिघ्री आज़ा सनरा है तो अगेल 1st डिघ्री अनि दिस ओनी 3 डिघ्री यनि थ्याम मुला correct answer option कुटलास न रहा है fourth इता statement दिरिलाइट पा statement 1 काया मंते पा aniline does not undergo Friddle Crafts alkylation reaction so this reaction is this statement is 100% correct second statement का aniline cannot be prepared through gabriel synthesis so this statement is also correct because aniline is a aromatic primary amine and with the help of gabriel thaliamide synthesis we can prepare aliphatic amines so options पा बोट statement 1 and statement 2 are true so correct option 1 पुड़पा अगे इता इसी question intramolecular hydrogen bonding is present in आप टेक्स्टबुक मदलास रवस्टनास न रहा है तरिया मदे है स्टुक्च जर पा आइला तर oxygen जरसना रायते oxygen मदे अडिया hydrogen मदे का विल intramolecular hydrogen bonding तयार हूँ शकेल मजे option A is 100% correct हाँ पुडचा प्रश्ण पा on heating some solid substances changes from solid to vapour state मदे अडिया मदे न रूपां तर होता है तेनी मटला है वेपर state मदे without passing through liquid state में हे कुटव अपनाला पाहला मिलता solid is directly connected into vapour without passing through liquid state that is nothing but sublimation so second two is the correct answer option a compound with molecular formula C6 H14 has two tertiary carbon atoms and its IOPC name is अधा two tertiary carbon atoms मजे का आसना रहे तर इधा आ carbon आ दुसरा carbon बरो रहे अधा प्रत्य कार्बन आतम का आसना रहा tertiary मजे 2,3-dimethyl butane is the correct answer option failing solution A is failing solution A is it is nothing but aqueous copper sulfate match list 1 with list 2 दिलिलाई list 1 मदे reaction दिलिलाई दनी आणि ये list 2 मदे reagents कीवा conditions मठ लेलाई तर इता तुम्हाला आसा compound दिसेलाल की नहीं जर आपन इतुन आसा double bond break केला इता एक oxygen आड केला आणि इता ही oxygen जर आपन आड केला तर तैयर विल साइकलो hexanone बरबरे मजे हे अपनला मिडलाई आथ ही कुणा पासुर मड़ू शकेल तर या list 2 मदे इता तुम्हालाई दिसेल फोर्ट पाई ओजोन आणि जिंक इन प्रेजंस आफ वाटर मजे एला कुटलास नराई या लाजी करेक्टास तुम्हालाई पाहलाई मिडलती कुटासेल इतास नराई पोर्ट तमटले पाई बेंजीन टू हे स्ट्रक्चर दिलेलाई या पासुन फ्रिडल्क्राफ्ट्स रेक्शन तुम्हाला संताई त्या मुले इता बेंजीन चा आउटसाइड हाई प्रोकार्बन आहे CH2, CS3 तर्च डायरेक्ट रूपांतर CO1K मदे जालेला आहे या मुला की रेक्शन कुणावला हो शक्ते K-मेनोफोरिन अलकलाईन मेडियम मुझे या पद्दतिन परेयापनला शोधाई चाथ पुडसापा, दे कमपाउंड देट विल अंडरगो SN1 रेक्शन वीथ फास्टेस्ट रेड SN1 रेक्शन मटला की फॉरमेशन आप कार्बोकाटाईन मुझे ये इता स्टैबिलिटी आप कार्बोकाटाईन तुमाला मायताई टर्शरी ची जासताई त्याननता सेकंटरी त्याननता प्राइमरी मुझे इता हाजर CBR बॉंड ब्रेक जाला तर इता काय तयार होनारा इता पॉजिटीव चार्ज तयार होनारा आए प्राइमरी कार्बो कटाईन जला इता लक्षा तील के हाँ बॉंड जा ब्रेक जला तर इता पॉजीटिव चार्ज आहां तयार हो शक्तो इता बैंजीन ला प्रेक्ट अलोजन अतं ब्रेक जोड लाय थिया मुंडो देर जा लिशनामु पारियल कार्बो क symbॉन रेवड भी नाहीन । इता हाँ bond break will और इता positive charges हाँ secondary cargo कटा हैं तयार हुँए. So correct answer का है आसनर है? 4. इता पुना दोन statements दिलिलाइद पास statement 1 काया हुँँथ है? The boiling points of 3 isomeric pentane follows the order. N-pentane, isopentane, neopentane. So the given order is 100% correct. So statement 1 is correct or true. Second statement काया हुँँथ है? When branching increases, मैं जा ब्रांचिंग वाड़त हुँँथ है इता यन-pentane stretch है नहीं नियो-pentane काया सनर है? Branch दे. तमुलो when branching increases, the molecule attains a shape of sphere. मैं जा आकार गोला कार होत हो. This results in smaller surface area of contact. Due to which the intermolecular forces between the spherical molecules are weak. So this is 100% correct. So thereby lowering of boiling point. मुझे ही second statement is also correct. तमुलो अप्शन मदे पहला बगा बोथ statement 1 and statement 2 are correct. So this one is correct. तमुलो अप्शन मदे पहला बगा? तोलन्स रिएजेंट हा रियाक्ट हुँ शक्तो. सिफ्स बेस ना ही. ते अन्तर HCN, glucose-sinoidrin तायर विल, ते रियाक्ट विल. ते अन्तर NH2OH, glucose-oxyam तायर हुँ शक्तो. NHSO3 आहा रियाक्ट होत ना ही. त्या मुलो B आणि E हे रियाक्ट होत ना ही. आणि त्या मुलो 3rd option is 100% correct. उड़ो पा, the products A and B obtained in the following reactions respectively are, हे रियाक्ट डियरेक्ट टेस्ट्बुक मदे ले आहे, Thrice of ROH plus PCL3 gives Thrice of RCL plus A. मुझे इतर ए जो तयार होतो हुँ तो कुट्लास ना रहा है, क्यों हो P OH thrice. आणि फेकन्ड रियाक्ट बादे ROH plus PCL5. या तले दोन बान्ट्स लगेज ब्रेक्ट उन, एक RCL तयार हुल एक SL तयार हुल, तो काया स्ना रहा है? POCl3 मुझे फोर्थ ओफ्षन जासना रहा है H3, PO3 and POCl3 उड़ोपा identify the major product C formed in the following reaction sequence इता reaction दिली CH3, CH2, CH2 I मतले with sodium cyanide तो हमोड I replaced by CN- बरव रहा है? मुझे CH3, CH2, CH2 CN तायर वील A मुझे हां तायर जाला पन तेचा पुड़ोँ मतले OH- Partial Hydrolysis मुझे Partial Hydrolysis मदे होता काये तर C triple bond N स रुपांतर है C double bond C double bond O NH2 मदे होता मुझे Amide मदे तायर नी बरव रहा है? NH2 अनी हाब भी तायर जाला वित रेक्शन वित ब्रोमीन अंड NOH मजे होपमन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रियक्शन असनर आहे ही रियक्शन दिली लाई पा ही या पूरी जाली लिया है KmNO4H plus मजे इता potassium permanganate acts as an oxidizing agent in presence of acidic medium अता acidic medium मेडियम मदे का उता तर तुम्हाला माइथ है असनर प्रशन और गनिक मदून विच्छन रेली होपिया मेजर प्रोडाक्स A and B formed in the following reaction sequence आता इता हा रियक्टन दिलाए PBR ती रियेजन दिलाए ती अमोलो OH PBR 3 का विल OH replaced by BR आ ब्यार इता इन आणि हा दला एप मेजर प्रोडाक्स आला यह अल्कोहलिक KOH reaction के लिए इतर dehydrogenation will, ट्या मुझे इतला या carbon atom वरचा b r आणि या carbon atom वरचा h निहँँझा जैल, या मुझे इतर double bond इंट्रडूस के ला जैल मुझे A structure OH चा ठीकाणी BR आणी B structure का स्नर है OH चा ठीकाणी BR अल्यान अंतर BR आणी dehydralization wheel आणी इतर double bond इंट्रोडूस केला जाई क्या मुझा structure ही जर पाइला आपन तो तुम्चा लक्षा तिर की A option correct असनर आहे Thank you